Alpha Education.
Assalamoalaikum Students, welcome on my YouTube channel Alpha Education. उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम semantics में एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका टाइटल है Componential Theory Of Meaning. इसको componential analysis of meaning भी कहते हैं। Semantics में हम एक चैप्टर पढ़ते हैं जिसमें हमारे पास theories of semantics को हम डिस्कस करते हैं, लेकिन आज की थ्योरी जो है वो है कंपोनेंशियल थ्योरी। ये लेक्चर डिलीवर हो रहा है तो Alpha Education. इस लेक्चर को पूरा देखिए स्टूडेंट्स, ध्यान से सुनिए ताकि इसी एक लेक्चर से आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए componential analysis के हवाले से। और एट the end अगर आपको फील हो कि इस लेक्चर ने आपको फ़ायदा दिया तो मेरे चैनल को भी subscribe कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को और इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। This theory is based on the structural approach that gives an account of word meaning. यानी इस थ्योरी में हम क्या करते हैं कि हम वर्ड्स की तरफ एक स्ट्रक्चरल अप्रोच रखते हैं। यानी अगर हम देखें कि हमने मीनिंग को निकालना है किसी वर्ड से या फिर हमने किसी वर्ड के मीनिंग को समझना है तो हम क्या करते हैं, उसके स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स को देखते हैं। तो इस थ्योरी में क्या होता है कि हमारे पास स्ट्रक्चरल अप्रोच होता है, हम वर्ड्स के स्ट्रक्चर पे जाते हैं और फिर वहाँ से मीनिंग डिराइव करते हैं। अब अगर देखा जाए सिंपल अल्फाज में, अगर हम कंपोनेंशियल थ्योरी को डिफाइन करें या फिर एक सेंटेंस में, the total meaning of a word is broken up into its basic distinct units. एक वर्ड के जो टोटल मीनिंग होते हैं वो ब्रोकन अप होते हैं किस में, उसके बेसिक डिस्टिंक्ट यूनिट्स में। यानी एक वर्ड के अगर हम मीनिंग को समझना चाहें कि उसके कंप्लीट मीनिंग क्या है तो हम उसको ब्रोकन करते हैं, उसको तोड़ते हैं डिफरेंट कंपोनेंट्स में और फिर हम उन कंपोनेंट्स के मीनिंग को समझ के पूरे वर्ड की मीनिंग को समझते हैं। तो ये एक सिंपल सी डेफिनेशन है componential analysis की या फिर कंपोनेंशियल थ्योरी की कि the total meaning of a word is broken up into its basic distinct units. अब एक कंपोनेंट जो भी मतलब हमारे पास वर्ड होता है उसके हम डिफरेंट कंपोनेंट्स को डिवाइड, मतलब उसको हम डिफरेंट कंपोनेंट्स में डिवाइड करते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है कि each component of meaning is expressed by feature symbol, a positive और negative mark. Positive indicates presence of a certain feature and negative indicate absence of a certain feature. अब स्टूडेंट होता क्या है कि जब हम वर्ड को डिफरेंट कंपोनेंट्स में डिवाइड करते हैं तो हर एक कंपोनेंट जो होता है मीनिंग का, उसको हम क्या करते हैं, हर एक कंपोनेंट को पॉजिटिव या फिर नेगेटिव साइन से डिनोट करते हैं। पॉजिटिव साइन का मतलब क्या, प्लस का मतलब ये कि किसी भी सर्टेन फीचर की प्रेजेंस वहाँ पे होती है, और नेगेटिव साइन क्या इंडिकेट करती है कि वहाँ पे हमारे पास कोई सर्टेन फीचर एब्सेंट है, वहाँ पे कोई सर्टेन फीचर प्रेजेंट नहीं है। तो मीनिंग के जो कंपोनेंट्स होते हैं उसको हम एक्सप्रेस करते हैं प्लस या फिर माइनस साइन के साथ। प्लस साइन इंडिकेट करता है presence of a certain feature and negative indicates absence of a certain feature. इसी तरह हम एग्जांपल्स लेते हैं ह्यूमन। अब स्टूडेंट्स ह्यूमन की एक एग्जांपल है। ह्यूमन जो है ये एक फ़ीचर है, ठीक है, हमारे पास ह्यूमन एक फ़ीचर है मीनिंग के लिए। तो अगर किसी वर्ड में हमारे पास ह्यूमन वाला फ़ीचर प्रेजेंट हो तो इसका मतलब वो ह्यूमन बीइंग होगा। अगर किसी वर्ड का कोई कंपोनेंट मतलब उसके उसमें अगर ह्यूमन का फीचर नेगेटिव हो, अगर हमारे पास किसी वर्ड में ह्यूमन का जो फीचर है वो नेगेटिव हो, नेगेटिव का मतलब क्या, एब्सेंस हो, तो हमारे पास वो क्या हो जाएगा, वो एनिमल हो जाएगा। सेम इसी तरह अगर हम एडल्ट की एग्जांपल लें, एडल्ट एक फ़ीचर है, अगर तो हम कहीं पे देखें कि कहीं पे उसके कंपोनेंट्स में एडल्ट का फीचर प्रेजेंट है, ठीक है, तो हम क्या कहेंगे कि ये एंटिटी जो है ये एडल्ट है। अगर कहीं पे एडल्ट के फीचर एब्सेंट है तो इसका मतलब वो यंग है। इसी तरह मेल के लिए भी है, अगर हम मेल को देखें और कहीं पे हमारे पास ये फीचर प्रेजेंट हो, प्रेजेंट का मतलब प्लस हो, प्रेजेंट हो ये फीचर, तो हम कहेंगे वो मेल है। अगर कहीं पे मेल के साथ नेगेटिव साइन लिखा हो तो हम ये कहेंगे कि उसमें ये फीचर प्रेजेंट नहीं है, इसका मतलब वो फीमेल है। चलिए मज़ीद इसको समझते हैं। अब मी इसी जो हमने फ़ीचर्स को डिस्कस किया, इन्हीं फ़ीचर्स के मदद से हम कुछ individual वर्ड्स के मीनिंग को समझते हैं। जैसे मैन है, अब यहाँ पे देखिए स्टूडेंट, मैन में हमारे पास जो ह्यूमन वाला फीचर है वो प्रेजेंट है, इसका मतलब ये एक ह्यूमन है। इसमें एडल्ट वाला फीचर भी प्रेजेंट है, इसका मतलब ये एडल्ट भी है, और साथ ही साथ मेल वाला फीचर भी प्रेजेंट है, इसका मतलब ये एक मेल है। तो इस तरह इन डिफरेंट फीचर्स की मदद से हम इस एक वर्ड की मीनिंग को समझते हैं कि ये एक ह्यूमन है, एडल्ट है और साथ ही साथ में ये मेल है। इसी तरह वुमेन को अगर देखें तो वुमेन में आप देखिए कि इसमें ह्यूमन का फीचर भी प्रेजेंट है, एडल्ट का फीचर भी प्रेजेंट है, लेकिन अगर हम मेल को देखें तो मेल का फीचर यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। तो इसका मतलब ये भी एक ह्यूमन है, एडल्ट है, लेकिन ये मेल नहीं है। अगर ये नेगेटिव लिखा हुआ है यहाँ पे कि ये मेल नहीं है तो इसका मतलब ये फ़ीमेल है। इसी तरह बॉय को आप देखें तो ये ह्यूमन है लेकिन इसमें एडल्ट का फीचर नहीं है और ये मेल है, तो इसका मतलब ये बॉय जो है ये ह्यूमन है, मेल है, लेकिन एडल्ट नहीं है। इसी तरह स्टूडेंट्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि अगर हम गर्ल के लिए देखें तो उनमें कौन-कौन से फीचर प्रेजेंट होंगे। The componential analysis treats components in terms of binary opposites, that is plus and negative feature. अब यहाँ पे अगर आप देखें तो componential analysis क्या करती है, ये कंपोनेंट्स को ट्रीट करती हैं in terms of binary opposites. मतलब मतलब क्या कि हम बाइनरी ऑपोजिट्स देखते हैं कि क्या या तो एक फीचर प्रेजेंट है या फिर नहीं है। मतलब क्या कि या तो ये मेल है या फिर ये फीमेल है, या तो एडल्ट है या फिर यंग है, या फिर ह्यूमन है या फिर एनिमल है। तो बाइनरी ऑपोजिट्स में componential analysis चीज़ों को डिस्कस करती है। अब ये कब पॉसिबल है? This works only when there is a clear distinction that of male versus female, human versus animal, married versus unmarried. अब बाइनरी ऑपोजिट का क्या मतलब कि ये componential analysis तभी हमारे पास वर्क कर सकती है कि जब हमारे पास एक क्लियर डिस्टिंक्शन मौजूद हो, यानी दो चीज़ों में बिल्कुल क्लियर फ़र्क मौजूद हो। कैसे? या तो मेल और फीमेल, या फिर ह्यूमन हो या फिर एनिमल हो, मैरिड हो या फिर अनमेरिड।
उसके बाद componential analysis help us understand the meaning relations, synonymy and antonymy. अब componential analysis क्या करती है? ये हेल्प करती है कि हम सिनोनिमी और एंटोनिमी, ये जो मीनिंग रिलेशन है, इनको समझें। कैसे? These can be understand as meaning inclusion and meaning exclusion. अगर तो दो वर्ड, जो दो वर्ड हमारे पास हैं, उनके सारे फीचर्स, जो जितने भी फीचर्स, जैसे यहाँ पे ये जितने भी हैं ना, ये फीचर्स हैं मीनिंग के। अगर किसी भी दो वर्ड्स के सारे फीचर्स सेम हो तो इसका मतलब वो दोनों सिनोनिम हैं। और अगर किसी भी दो वर्ड में से कोई एक फीचर डिफरेंट हो, जैसे कि यहाँ पे आप देखें ह्यूमन और ह्यूमन, ये फीचर सेम है, एडल्ट और एडल्ट फीचर सेम है, मेल और यहाँ पे नेगेटिव है, मतलब इसमें मेल का फीचर प्रेजेंट नहीं है। तो इस तरह से ये दोनों मीनिंग जो है ये एक दूसरे के साथ कॉन्ट्रास्ट में आ जाएंगे और ये मीनिंग एक्सक्लूजन हो जाएगी और इस तरह ये एक दोनों के ऑपोजिट बन जाएंगे। तो componential analysis हेल्प करती है कि हम सिनोनिमी और एंटोनिमी जो कि मीनिंग रिलेशन है इसको भी समझें। अब यहाँ पे एग्जाम्पल लेते हैं। The meaning of a word woman contrast with that of a girl, कि जो वुमेन एक वर्ड है उसकी मीनिंग जो है वो कॉन्ट्रास्ट करते हैं या फिर ऑपोजिट है गर्ल के साथ। Because of the contrast between the feature of adult and negative adult. कैसे? अगर यहाँ पे आप देखें वुमेन और गर्ल, इन दोनों की मीनिंग जो है ये एक दूसरे के साथ कंट्रास्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि इन दोनों में से एक फीचर ऐसा है जो कि दोनों के साथ मैच नहीं हो रहा, जो कि इसमें तो प्रेजेंट है लेकिन इसमें नहीं है। Because of the contrast between the feature adult and negative adult, मतलब इसमें भी एडल्ट है लेकिन इसमें एडल्ट नहीं है क्योंकि इसके पॉजिटिव साइन है और इसका नेगेटिव है। तो बाकी तो सारा सेम है, ये दोनों ह्यूमन है, दोनों फीमेल है, मतलब नेगेटिव अगर लगा हुआ है तो इसका मतलब ये दोनों फीमेल है, लेकिन वुमेन जो है वो एडल्ट है और गर्ल जो है वो यंग है। तो इस तरह से अगर कहीं भी two componential meanings are exclusive if one contains at least one feature contrasting with one feature of the other. अगर कभी भी हमारे पास दो चीज़ों में एक फ़ीचर ऐसा हो कि जो दूसरे के साथ कॉन्ट्रास्ट में हो, तो तब हमारे पास मीनिंग क्या हो जाती है, एक्सक्लूसिव। एक्सक्लूसिव का मतलब कि वो एक दूसरे के साथ कॉन्ट्रास्ट में आ जाती है। जैसे ऊपर वाले एग्जांपल में मैंने आपको समझा दिया कि ये बाकी सारे फीचर तो इनके सेम हैं, लेकिन एक फ़ीचर ऐसा है जो कि दोनों के साथ सेम, मतलब एक दूसरे के साथ सेम नहीं है। तो इस वजह से इन दोनों की मीनिंग क्या हो गई, एक्सक्लूसिव हो गए या फिर ऑपोजिट हो गए। तो यहाँ पे हमने ये चीज़ देखी कि अगर दो वर्ड्स में से कोई एक भी फीचर ऐसा हो जो कि एक दूसरे के साथ डिफरेंट हो, तो वहाँ पे हमारे पास मीनिंग्स क्या हो जाती हैं, एक्सक्लूसिव या फिर opposite. Sometimes meaning can not be defined in terms of binary opposites. अब काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम मीनिंग को सिर्फ बाइनरी ऑपोजिट्स में नहीं समझ सकते। क्यों? Because there are some opposition that involve more than two terms. क्योंकि हमारे पास कभी कभार ऐसा होता है कि कुछ ओपोजिशंस ऐसे ऐसे होती हैं कि जिसमें हमारे पास सिर्फ एक ओपोजिशन नहीं होती। अगर हम एक बाइनरी ऑपोजिट को देखें ना, डे एंड नाइट, तो ये एक सिंपल सा ऑपोजिट मीनिंग है दोनों के कि day and night, life and death. लेकिन काफ़ी बार ऐसा होता है कि हमारे पास आ, कुछ ओपोजिशंस ऐसी होते हैं जिसमें एक से ज़्यादा टर्म होते हैं। For example species of animals और plants, different types of metals, different types of colours. अगर हम देखें मेटल्स को, all metals, gold, silver, copper etcetera, ये सारे are different types of metal, ये हैं सारे तो मेटल, लेकिन इन सब में क्या है, एक मेटल का फीचर है। तो हम यहाँ पे अगर मैं सिल्वर की बात करूँ और गोल्ड की बात करूँ तो सिल्वर भी मेटल है और गोल्ड भी मेटल है, तो फिर हम इन दोनों की मीनिंग को कैसे समझें? तो यहाँ पे componential analysis एक तरह से उसका ड्रॉबैक बन जाता है कि वो हर जगह पे मीनिंग को डिफ़ाइन नहीं कर पाता और हर एक चीज़ को बाइनरी ऑपोजिट्स में हम डिफ़ाइन नहीं कर सकते। अब ये सारे टाइप्स ऑफ मेटल हैं और इनमें मेटल का फीचर है, तो इनको हम कैसे फिर डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं? यहाँ पे componential analysis एक तरह से काम नहीं कर पाती। अब this theory does not explain fuzzy meaning. Fuzzy fuzzy meaning का क्या मतलब? Those meaning that are more vague and in which there is less agreement and certainty about the exact nature of objects and concepts. अब ये थ्योरी क्या है, मतलब जो componential analysis है ये बिल्कुल एग्जैक्ट चीज़ों को डिफाइन कर सकती है। अब वो मीनिंग जो कि बहुत वेग हो, मतलब ब्लर हो, जो कि बिल्कुल क्लियर ना हो, अनक्लियर हो, जिसमें लेस एग्रीमेंट और सर्टेनिटी हो about the exact nature of objects and concepts, तो वहाँ पे componential analysis हमारी हेल्प नहीं कर पाती। अब जैसे कि अगर एक एग्जांपल दें कप की, तो कप में अगर हम देखें तो काफ़ी सारे एट्रीब्यूट्स ऐसे हैं कि जिनकी बेसिस पे हम एक चीज़ को कप कह भी सकते हैं और नहीं भी कह सकते, लेकिन हम कप को इस चीज़ में डिफाइन नहीं कर सकते। Cup can not be define in terms of a clear cut unvarying set of attributes. यानी अगर हम किसी चीज़ को कप कह रहे हैं ना, तो ऐसा नहीं है कि उसके कुछ फिक्स और क्लियर कट एट्रीब्यूट्स होंगे कि जैसे कि विद और without handle, narrow, wide, deep और शैलो। नहीं, हमारे पास डिफरेंट काइंड्स ऑफ कप होते हैं। So there are many different kinds of cup, therefore cup can be defined in fuzzy sets of attributes. यानी क्या कि अगर हम देखें, हम हमने कप की एग्जांपल ली है, यहाँ पे हमने कप की एग्जांपल ली और हम ये बात कर रहे हैं कि हम ऐसे नहीं कह सकते कि अगर किसी चीज़ को हम कप कहेंगे ना तो उसमें फ़िक्स कुछ एट्रीब्यूट्स होंगे, बिल्कुल क्लियर कट होंगे और अनवेरिंग होंगे, जो कि वेरी नहीं हो सकते। आ, मतलब ऐसे एट्रीब्यूट्स होंगे कि या तो उसमें हैंडल हो या फिर हैंडल ना हो, वो नैरो हो या फिर वाइड हो, डीप हो या शैलो हो। नहीं, ये जो एट्रीब्यूट्स हैं कप के, ये वेरी करते हैं और ये क्लियर कट नहीं है।
तो अगर ये एट्रीब्यूट्स वेरी करते हैं और ये फिक्स नहीं है तो componential analysis फिर इस चीज़ को डिफ़ाइन नहीं कर सकती और इन चीज़ों को फिर हम फजी सेट ऑफ एट्रीब्यूट्स के साथ ही डिस्कस कर सकते हैं। यानी ये वो ये वो मीनिंग है जो कि componential analysis के बियॉन्ड हम इस चीज़ को डिस्कस करेंगे, क्योंकि इसके जो एट्रीब्यूट्स हैं वो फिक्स नहीं है और componential analysis सिर्फ बाइनरी ऑपोजिट्स में चीज़ों को डिस्कस करती हैं, लेकिन यहाँ पे जो एट्रीब्यूट्स हैं, जो फीचर्स हैं, वो वेरी करते हैं, वो बहुत ज़्यादा हैं, तो इस वजह से componential analysis इस चीज़ को डिस्कस नहीं कर पाती। उम्मीद है आपको आज के लेक्चर से कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको componential analysis या फिर कंपोनेंशियल थ्योरी की समझ आई है तो अब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आने वाले लेक्चर में मैं आपके साथ मज़ीद थ्योरीज़ और मज़ीद कंसेप्ट्स को डिस्कस करूँगा। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ये लेक्चर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।